Hello viewers, welcome to our channel Kids English Guru. आज हम आपको One word substitution यानी कि पूरा वाक्या सिर्फ एक शब्द में बताएंगे, जिससे आपकी इंग्लिश काफ़ी स्मूथ हो जाएगी, साथ ही आप शॉर्ट में सेंटेंस ख़त्म कर पाएंगे। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है one who just believe in luck, वो जो सिर्फ किस्मत को मानते हैं या भरोसा करते हैं, तो उसे फैटलिस्ट कहेंगे। Something which can't be ignore, कुछ जिसे अनदेखा नहीं किया जा सकता, उसे कहेंगे indispensable. That can't be change at any cost, जिसे किसी भी कीमत पर नहीं बदला जा सकता, उसको कहेंगे irrevocable. One who is all powerful, वो जो सभी शक्तिशाली है, मतलब वो जो बहुत शक्तिशाली होता है, पावरफुल होता है, उसे कहते हैं omnipotent. Who believes in God, जो ईश्वर को मानता है या भरोसा करता है, उसको वन वर्ड में कहते हैं अथीस्ट। स्पेलिंग है A T H E I S T. अब है who studies about the language, जो भाषा के बारे में अध्ययन करता है या पढ़ता है, तो उसे कहते हैं फिलोलॉजिस्ट। अब है something that can't be corrected, कुछ जिसे ठीक नहीं किया जा सकता, उसे कहेंगे incorrigible. One who can never be beaten या डिफीटेड, वो जिन्हें कभी हराया नहीं जा सकता, तो उसको कहते हैं वन वर्ड में इनविंसिबल। अब है who Eats everything, जो सब कुछ खाते हैं, उन्हें कहते हैं ओमनीवोरस। एनिमल भी होते हैं ओमनीवोरस, वन वर्ड में ओमनीवोरस कहा जाएगा। नेक्स्ट है गवर्नमेंट बाय वन पर्सन, एक व्यक्ति द्वारा सरकार, या सरकार जो एक व्यक्ति चलाता है, मतलब राजतंत्र जो किसी एक इंसान के पास होगा, तो उसको कहेंगे ऑटोक्रेसी। फिर है who depends on other, जो दूसरों पर निर्भर रहता है, उसे वन वर्ड में कहेंगे पैरासाइट। अब है who is brought up by a person who are not his parents, जिसे एक व्यक्ति पालता है जो उसके माता पिता नहीं है, तो उसको कहेंगे वन वर्ड में foster child. Who is devoted to the welfare of women, जो महिलाओं के कल्याण के लिए समर्पित है या उनके कल्याण के लिए, वेलफेयर के लिए होता है, उसे इंग्लिश में और वन वर्ड में कहते हैं फेमिनिस्ट। या आपने काफ़ी दफ़ा सुना होगा सोशल मीडिया पर वर्ड फेमिनिस्ट, तो इसको इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब है who is easily believes in whatever is told, जिसे जो भी बताया जाता है वो उस पर आसानी से विश्वास कर लेता है, उसको कहते हैं क्रेडुलस।
अब जो लास्ट है वो है who is easily be fooled, जिसे आसानी से बेवकूफ़ बनाया जा सके, तो उसे वन वर्ड में कहते हैं गोलीबल। तो ये थे कुछ One word substitution, पूरा वाक्य जिसे सिर्फ एक शब्द में। इन वर्ड्स को आप यूज़ कर सकते हैं सेंटेंस में, जिसमें आपको पूरी बात नहीं बोलनी पड़ेगी, सिर्फ आप इस वर्ड को यूज़ करके सेंटेंस बोल सकते हैं या बना सकते हैं, जिससे कि आपकी इंग्लिश काफ़ी स्मूथ हो जाती है और साथ ही शॉर्ट भी हो जाती है और इम्प्रेसिव लगती है। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वर्ड्स को चाहे तो आप याद भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल Kids English Guru को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए आपको सबसे पहले। तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.